हेलो फ्रेंड्स गुड मानिंग आज मैं यहां रेड वेलवेट स्पॉंज केक यूज कर रही हूं इसका मैंने क्रम कोटिंग करके साइड में रख लिया था अब मैं इसे स्मूथ कर रही हूं ताकि इस पर मैं डिजाइन बना सकूं तो मुझे यह ब्लू कलर का गाउन लुक देना है इस केक को तो मैं पहले एक क्लोथ हैंगर बना लेती हूं मिंस मार्क कर लेती हूं क्लोथ हैंगर का और फिर नीचे गाउन का और उसी तरीके से मैं रेड कलर से क्लोथ हैंगर बना ले रही हूं और स्काइबलू कलर का मैं गाउन बना लोंगी उपर का पोर्शन मैं बाद में बनाऊंगी जिससे ये dress defined दिखें तो बस इसी तरीके से मैं देरे-देरे करके बना लेती है और ये देखिए हमारा gown बिल्कुल रडी है आप इसे किसी भी ladies को चाहे वो friend हो, maa हो, sister हो, बेटी हो किसी के लिए भी ये design बना सकते हैं अगर उनको sky blue color पहनना है ये sky blue color पसंद है तो आप ये design जरूर ट्राइ करें और मैं red velvet cake बना रही हूँ तो मैं उसका जो crowns है उसे मैं side में use कर रही हूँ फिर मैं star nozzle से नीचे का border बना ले रही हूँ इस वजह से मैंने cake को एक shade जादा shift करके रखा था और उसी star nozzle से मैं side का border और उपर का hand भी बना ली और मैं जो side में उपर में border खा ली था उसे भी मैं same star nozzle से white और sky blue color मैं half sky blue ली थी और half white उसे मैं उपर में और नीचे में border बना ले रही हूँ और ये देखे फिरंट जिस लड़की के लिए मैंने बनाया उसका नाम अनन्या था तो मैंने अनन्या लिख दिया और जिससे मैंने अनन्या लिखा उसी से मैं कहीं कहीं पर dress पर dot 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 करके दे दे रही हूँ और ये मेरे पास कुछ silver balls थे उसे मैंने डाल दिया तो ये देखे फ्रेंट हमारा केक बिलकुल रड़ी है तो लग रहा है ना इंट्रस्टिंग आप इसे किसे भी gift कर सकते हैं कोई भी लेडिस को थोड़ा सा मैंने sky blue color का जो ball से उसे भी sprinkle किया ये लेजे फ्रेंट हमारा red velvet cake dress design में बिलकुल रड़ी है क्यासा लगा कमेंट करके जरूर बताईएगा thank you